आप देख रहे हैं chauhan videos और जैसा कि आप जानते हैं कि जून 2023 के एग्ज़ाम्स एक महीने बाद आने ही वाले हैं तो जून 2023 का EXAMINATION FORM जो है उस पर इग्नू ने एक बड़ा बदलाव कर दिया है, जो कि सभी स्टूडेंट्स के लिए जान लेना बहुत ज़रूरी है। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। आज की वीडियो में हम इसी के ऊपर बात करेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि इग्नू के जो EXAMINATION FORM है जून 2023 का, उसमें क्या बदलाव कर दिया गया है। जैसा कि मैंने आपको बार बार बताया है कि इग्नू का जो EXAMINATION FORM होता है उसको टाइम पर फिल कर देने के काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं। आपको आपकी मन का एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाता है और आप एक बार EXAMINATION FORM भर लेते हैं तो उसके बाद फिर अपने जो एग्ज़ाम्स की तैयारी है, असाइनमेंट जो भी आपको करना है उसके बाद वो कर सकते हैं। लेकिन फिर भी काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो कि जिस तरीके से असाइनमेंट सबसे आखिर में जमा करते हैं, असाइनमेंट सबसे लास्ट में जमा करते हैं, उसी तरीके से और लास्ट डेट का इंतज़ार करते रहते हैं, उसी तरीके से कुछ स्टूडेंट EXAMINATION FORM जो होता है उसकी भी लास्ट डेट का वेट करते रहते हैं। उससे आपका एग्ज़ाम सेंटर आपको जो आप चाहते हैं वो शायद ना मिले, वो बात तो होती ही है। और आप जैसा कि जानते हैं कि इस बार जो है इग्नू ने जो लेट फीस है उसको स्ट्रिक्टली फॉलो किया। अभी तक क्या होता था कि इग्नू जो करता था, जैसे पिछले सालों में भी इस तरीके से हुआ है कि लेट फीस जरूर कहता था, लेकिन बाद में क्या करता था वो लेट फीस को हटा लेता था या लेट फीस को और आगे एक्सटेंड कर देता था, जिसकी वजह से सभी स्टूडेंट जो है वो EXAMINATION FORM फिल कर लेते थे। इस बार पहले तो इग्नू ने किया कि सिर्फ 10 दिन का एक्सटेंशन दिया और उसके बाद कह दिया कि आप अगर 16 अप्रैल से 25 अप्रैल तक अपना EXAMINATION FORM भरेंगे तो आपको भर सकते हैं, लेकिन 500 रुपये की लेट फीस देनी होगी और उसको स्ट्रिक्टली फॉलो किया गया, मतलब उसको चेंज नहीं किया गया। उसके बाद आप जैसा कि जानते हैं कि आपने EXAMINATION FORM देखा होगा कि उसमें लिखा हुआ था 26 अप्रैल 2023 के ऑनवर्ड जो है आपको 1100 रुपये की लेट फीस देनी पड़ेगी और आप अपना EXAMINATION FORM भर सकते हैं। तो कुछ स्टूडेंट ने सोचा होगा कि 26 अप्रैल के बाद हम अपना EXAMINATION FORM भर लेंगे आराम से, उसके बाद तो क्योंकि टाइम ही टाइम है। लेकिन उसमें भी इग्नू की तरफ से इस बार और स्ट्रिक्टनेस कर दी गई है कि 26 अप्रैल से लेकर इस डेट को भी और शॉर्ट कर दिया गया है, छोटा कर दिया गया है और इसको 26 अप्रैल से लेकर सिर्फ 30 अप्रैल तक कर दिया गया है। यानी कि अब आप मई में EXAMINATION FORM नहीं भर पाएंगे। तो 30 अप्रैल 2023 यानी कि जिस दिन आपकी assignment submission की लास्ट डेट है उसी दिन तक आपका जो EXAMINATION FORM है उसको भरने की लास्ट डेट को भी कर दिया गया। यानी कि अब आप अगले सिर्फ 3 दिन, आज 26 तारीख है तो 27, 28, 29, 30, 4 दिन का समय अब आपके पास और है। अगर आप सचमुच में भरना चाहते हैं जून 2023 का EXAMINATION FORM तो 4 दिन के अंदर आपको भरना होगा। और आप जैसा कि जानते हैं कि इसके लिए जो है वो ग्यारह सौ रुपये की अब लेट फीस भी आपको सबमिट करनी है। इसके साथ मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि क्योंकि इग्नू इसको स्ट्रिक्टली फॉलो कर रहा है तो आप अपने असाइनमेंट्स को भी जल्दी से जल्दी सबमिट कर दीजिए। अगर आपने प्रिपेयर कर लिए हैं, असाइनमेंट बना लिए हैं, तब और टाइम वेस्ट मत कीजिए, असाइनमेंट्स को सबमिट कर दीजिए, Examination फॉर्म भर दीजिए और अपने एग्जाम्स जो कि पहली जून से शुरू हो रहे हैं उनकी तैयारी शुरू कर लीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।